हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव और आप देख रहे हैं Beats For Biology। तो इंडिया की इस बेस्ट क्रैश कोर्स में आज बात करेंगे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के सबसे आखिरी लेक्चर का, जिसमें जिक्र होगा वायरस, वायरॉइड, प्रायॉन्स और लाइकेन्स का, और छोटा सा हिस्सा किंगडम प्लांटी और किंगडम एनिमेलिया का। ये एक थियरी लेक्चर होगा, इसका प्रैक्टिस सेशन हम लोग करेंगे Unacademy के स्पेशल class में, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। तो बात आती है, ये लेक्चर नंबर फोर है और डेली मैं तुमसे चार घंटे ही मांगता हूं, और चार घंटे अगर तुम डेडिकेटेड हो देने के लिए तो 360 बाई 360 तो मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हो। ये Telegram Channel है, इसे ज्वाइन कर लो। यहाँ पे जितने भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं एग्जाम से रिलेटेड, मेरे पर्सनल नोट्स वगैरह सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल होते हैं। ये हंड्रेड डेज का जो क्रैश कोर्स स्केड्यूल है, फोर्टीन दिसंबर को जो स्टार्ट हुआ था और थर्टी फर्स्ट मार्च तक ये चलता रहेगा, जिसमें हम रोज शाम चार बजे, रोज रात नौ बजे Unacademy के स्पेशल class में मिलते हैं। शाम चार बजे क्लास इलेवेंथ के लिए, रात नौ बजे क्लास ट्वेल्थ के लिए। ओके, जहां पे खूब सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। डेली डेढ़ सौ क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस करते हैं। अगर ऐसे ही करते चले तो नीट एग्जाम तक बीस हजार से ज्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर चुके होंगे हम। ये इनवाइट कोड है मेरे इस सेशंस को अनलॉक करने के लिए Unacademy पे। जब तुम Unacademy पे आओगे तो तुमसे एक कोड पूछा जाएगा, इनवाइट कोड, तो उसमें क्या यूज करना है, KUMARLIVE। ये Unacademy का पेड प्लेटफॉर्म है जो कि इंडिया का सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म। बात करते हैं Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म के बारे में। Unacademy के जो प्लस प्लेटफॉर्म है, इसमें इंडिया के बेस्ट teacher, चाहे कोटा की बात करें चाहे किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट की बात करें, वहां के जो बेस्ट फैकल्टी हैं आज Unacademy पे हैं। तो Unacademy Plus का ये प्लेटफॉर्म है जिसके सिक्स मंथ, ट्वेल्व मंथ और ट्वेंटी फोर मंथ के SUBSCRIPTION प्लान है। अगर तुमने ये KUMARLIVE कोड यूज किया तो इंस्टेंट इसमें टेन परसेंट का तुम्हें डिस्काउंट मिल जाएगा। इस तरह ही Unacademy का ये आइकनिक प्लेटफॉर्म है जहां पे जो पर्सनल गाइडेंस मिलती है तुम्हें, एक बच्चा जिसके लिए बहुत ज्यादा जरूरत होती है कि बहुत ही बेसिक लेवल से चीजों को समझा जाए, मीन्स जिसके नीट में दो सौ नंबर तीन सौ नंबर आ रहे हैं, उसे गाइडेंस की जरूरत होती है, तो गाइड इसमें Teachers करते हैं काफी सारे वो टॉपर्स जो आज AIIMS में हैं, मौलाना आजाद मेडिकल कॉलेज में हैं। बात करेंगे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन की और जिक्र होगा किंगडम प्लांटी से, क्योंकि हम ऑलरेडी किंगडम फंजाई तक की बात कर चुके हैं, है ना। स्टार्ट करते हैं एनसीईआरटी पे आ जाओ, अपने एक एक लाइन देखने वाले हैं हम। किंगडम प्लांटी, जिक्र तो इतना ही हो गया किंगडम प्लांटी, तो इस बात समझ में आ गई कि हाँ इसमें प्लांट्स आएंगे। किंगडम प्लांटी और किंगडम एनिमेलिया, ये दोनों किंगडम को डिवाइड करने का जिक्र जो सबसे पहले किया था वो किया था लीनियस ने। किंगडम प्लांटी में प्लांट्स आते हैं, तो क्या किंगडम प्लांटी में जब प्लांट्स आएंगे तो ओवरऑल ये यूकैरियोटिक होंगे ना? तुम तो समझ गए होगे, मोनेरा को छोड़कर सारे यूकैरियोटिक हैं।
क्लोरोफिल होगा ना तभी तो फोटोसिंथेसिस होगा। ऐसा कौन सा प्लांट है जिसमें क्लोरोफिल नहीं होता? सब में तो होता है ना, तो सब में फोटोसिंथेसिस तो चलता ही रहेगा। तुम्हारे मन में एक बात आएगी, सर इंसेक्टिवोरस प्लांट होते हैं, वो इंसेक्ट इसलिए खाते हैं क्योंकि उनमें नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी होती है, तो नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए वो इंसेक्ट को ट्रैप कर कर खा गए, बाकी फोटोसिंथेसिस तो चल ही रहा है ना उनमें भी। तो इनको क्या बोला जाता है? प्लांट्स बोलते हैं। कुछ ऐसे मेंबर्स हैं, फ्यू मेंबर्स की बात की जा रही है, कुछ ऐसे मेंबर हैं जो कि हेट्रोट्रॉफिक आते हैं, लेकिन एनसीईआरटी साफ लिखती है वो पार्शियली हेट्रोट्रॉफिक है। ऐसा नहीं है कि वो 100% या ऑब्लिगेट हेट्रोट्रॉफिक नहीं कह सकते हम, वो पार्शियली हेट्रोट्रॉफिक है। जैसे कुछ इंसेक्टिवोरस प्लांट, कुछ पैरासाइट्स, कुछ एग्जाम्पल यहां पे याद रखने हैं। एक तो ब्लैडर वॉट बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है, ब्लैडर वॉट और वेनस फ्लाई ट्रैप, ये दोनों एग्जाम्पल याद रखेंगे इंसेक्टिवोरस प्लांट के बारे में। मींस ये इंसेक्ट खाने का काम करते हैं, क्यों खाते हैं ये बात मैंने बता दी। नेक्स्ट, कस्कटा के बारे में, ये एक टाइप का पैरासाइट होता है। प्लांट सेल्स की बात करें तो इनके पास यूकैरियोटिक स्ट्रक्चर होगा, सिंपल सी बात है, प्लांट्स यूकैरियोटिक सेल ही होते हैं एनिमल के जैसे। क्या इनमें क्लोरोप्लास्ट मिलेगा ना बहुत अच्छे से, और सेल वॉल किस चीज का बना होगा? सेलुलोज का बना होगा। ये बेसिक सी बातें हैं जो हम नाइन टेंथ में पढ़ा करते हैं। आगे की जो यूकैरियोटिक सेल स्ट्रक्चर है हम वो चैप्टर नंबर एट में पढ़ेंगे। और प्लांटी में चीजें क्या-क्या आती हैं, तो टोटल पांच चीजें आती हैं। ये पांच चीजें आती हैं, एल्गी, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। ये पांच चीजें किंगडम प्लांटी के अंदर में आती हैं। क्लियर होनी चाहिए यहां तक की सारी बातें। नेक्स्ट, लाइफ साइकिल का थोड़ा सा जिक्र किया गया है। अगर प्लांट के लाइफ साइकिल में चले तो दो डिस्टिंक्ट फेजेस आती हैं। जब हम लोग बात करेंगे एल्गी ब्रायो से आगे बात करेंगे तो वहां पे टर्म्स को समझेंगे। थोड़ा सा मैं टर्म्स को समझाने की कोशिश करता हूं। एक टर्म है स्पोरोफाइटिक और एक टर्म है गैमेटोफाइटिक। फाइटिक का मतलब तो सबको समझ में आता है कि फाइटिक बोले तो प्लांट। स्पोरोफाइटिक प्लांट की वो बॉडी, प्लांट को अगर दो पार्ट में डिवाइड करना है प्लांट के बॉडी में, तो प्लांट के लाइफ साइकिल में दो चीजें होती हैं, एक होता है स्पोरोफाइटिक और एक होता है गैमेटोफाइटिक। सब में मिलेगा ये, एल्गी में, ब्रायो में, टेरिडो में, जिम्नो में, एंजियो, सब में मिलेगा। स्पोरोफाइटिक, क्या प्लांट की वो बॉडी जो स्पोर का प्रोडक्शन करती है, क्या हम उसे स्पोरोफाइट कह सकते हैं? सिंपल सी बात। नेक्स्ट, प्लांट का वो बॉडी जो गैमेट्स का प्रोडक्शन करती है, क्या हम उसे गैमेटोफाइट कह सकते हैं? जो एग का प्रोडक्शन करे, जो एंथ्रोजॉइड्स का प्रोडक्शन करे, कह सकते हैं ना कि वो स्पोरोफाइटिक हो जाएगा।
गैमेटोफाइटिक हो जाएगा, और जो स्पोर का प्रोडक्शन करे वो स्पोरोफाइटिक हो जाएगा। स्पोरोफाइटिक का नेचर कैसा होता है? टू एन होता है, और गैमेटोफाइटिक का नेचर कैसा होता है? एन होता है। दोनों चीजें ध्यान रखनी है, आपस में ऑल्टरनेट करते रहते हैं। जब हम लोग पढ़ेंगे ब्रायोफाइटा तो हम लोग पढ़ेंगे साइकिल पढ़ेंगे, उसमें देखेंगे कैसे ये चीजें ऑल्टरनेट करती हैं। ये जो लेंथ है ना हैप्लॉइड और डिप्लॉइड का, ये बिल्कुल अलग-अलग होता है। लेंथ ये डिफर करता है हैप्लॉइड का और डिप्लॉइड का, इसी के बेसिस पे तो नाम है हैप्लॉन्टिक में ज्यादा एरिया कौन कवर कर रहा है? हैप्लॉइड। डिप्लॉन्टिक में ज्यादा एरिया टू एन वाले हैं, हैप्लोडिप्लॉन्टिक फिफ्टी फिफ्टी है ये चीज। नेक्स्ट, फ्री लिविंग भी हो सकते हैं, डिपेंडेंट भी हो सकते हैं। इसकी बात करेंगे कि कैसे गैमेटोफाइटिक स्पोरोफाइटिक पे डिपेंडेंट होते हैं। तो अलग-अलग ग्रुप्स के प्लांट में अलग-अलग होता है। मान के चलो ब्रायो में अलग हुआ, टेरिडो में अलग हुआ, जिम्नो में अलग हुआ। इसी ऑल्टरनेशन को हम बोलते हैं ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, क्योंकि यह स्पोरोफाइटिक गैमेटोफाइटिक पे डिपेंडेंट है, दोनों ऑल्टरनेट कर रहे हैं आपस में, तो इसलिए इसको बोला जाता है। चैप्टर नंबर थ्री में हम इसे डिटेल में पढ़ेंगे। नेक्स्ट बात है किंगडम एनिमेलिया। ये तो बात क्लियर हो गई कि किंगडम एनिमेलिया बोला जा रहा है, मींस इसमें एनिमल्स ही आते होंगे, तो एनिमल्स के सारे बेसिक प्रॉपर्टी यहां पे बताए गए हैं। This kingdom is characterized by heterotrophic, clear है, वो पार्शियली हेटेरोट्रॉफिक था, ध्यान रखना। प्लांटी में बात करते हैं ना इंसेक्टिवोरस प्लांट और पैरासाइट्स की, तो वो पार्शियली हेटेरोट्रॉफिक था, और ये कंप्लीट हेटेरोट्रॉफिक होते हैं। यूकैरियोटिक तो होंगे ही, मल्टी सेलुलर तो हैं ही, सेल वॉल नहीं होता। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर होती है किसी भी एनिमल की। एनिमल में कभी भी सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होगा, प्लांट में था, एल्गी में होगा, सारे में होगा, ब्रायो में, टेरिडो में, जिम्नो, एंजियो, लेकिन एनिमल में कभी सेल वॉल नहीं होता। दे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंड ऑन प्लांट्स। जैसे अगर मान के चलो हम हैं तो कोई भी प्लांट से बने प्रोडक्ट खा रहे हैं तो चाहे तो डायरेक्टली डिपेंडेंट हो सकते हैं। जैसे, अ, रैबिट की बात मैं करूं तो वो डायरेक्टली डिपेंडेंट है। अगर मान के चलो मैं चिकन खा रहा हूं तो मैं कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली प्लांट पे ही डिपेंडेंट हूं, क्योंकि उससे ही वो एनर्जी उसमें ट्रांसफर हुई है। They digest their food in internal cavity, वो इंटरनल कैविटी को तुम स्टमक कह सकते हो जिसमें फूड का डाइजेशन होता है। और फूड को रिजर्व किस फॉर्म में करते हैं हम? ग्लाइकोजन और फैट के फॉर्म में हम स्टोर करते हैं। जब हमारे ब्लड में ग्लूकोज का अमाउंट लगातार बढ़ता चला जाता है, इंसुलिन का ही काम है कि वो उसे जाकर लीवर में जाकर स्टोर कर दे, हेपेटोसाइट में या एडिपोसाइट में जाकर उसे स्टोर कर दे। एडिपोसाइट में जाएगा क्या फैट बनाएगा, लीवर में जाएगा ग्लाइकोजन बनाएगा ना, सिंपल सी बात है। और ये भी बात कहती है एनसीईआरटी चैप्टर नंबर सेवन में कि अगर हम कोई भी एक्सेस न्यूट्रिएंट लेते हैं, चाहे वो प्रोटीन ही क्यों ना हो, वो चीज का भी कन्वर्जन फैट में ही होना तय है। तो एक्स्ट्रा कोई भी चीज नहीं होना चाहिए। जैसे कार्बोहाइड्रेट है तो सिक्सटी परसेंट, प्रोटीन है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट, और अगर फैट है तो फिफ्टीन परसेंट हमारे डेली डाइट का वो शामिल होना चाहिए।
मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करें, होलोजोइक, पहले खाओ फिर पचाओ, ये होता है holozoic. First ingestion then digestion. लेकिन ये बैक्टीरिया और फंजाई के केस में ये चीज अलग होता है, पहले वो पचाते हैं फिर वो खाने का काम करते हैं। Their mode of nutrition is holozoic. ये डेफिनेट ग्रोथ पैटर्न को फॉलो करते हैं, ग्रोथ लगातार ये चलता चला जाता है, लेकिन एक लिमिटेड पीरियड तक प्लांट में यही ग्रोथ कॉन्टिन्यूअसली चलती है। डेफिनेट ग्रोथ पैटर्न है, एडल्ट्स में ग्रो करते हैं, डेफिनेट शेप और साइज होता है। हमारा शेप और साइज एक डेफिनेट वे में है। नेक्स्ट, जितने भी हायर फॉर्म्स हैं, हायर फॉर्म्स किसको बोला जा रहा है? जितने भी कॉर्डेट्स हैं, जितने भी वर्टिब्रेट्स हैं, उनको बोला जा रहा है हायर फॉर्म्स। सब में सेंसरी और न्यूरोमोटर मैकेनिज्म बहुत शानदार, मींस ओवरऑल बोली जाए ना तो सबका नर्वस सिस्टम बेहद शानदार है। जैसे पोरीफेरा का ही जिक्र कर लें, उतनी वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम नहीं होती। पोरीफेरा के बाद सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थिस, एस्केलमिन्थिस, एस्केलमिन्थिस तक पहुंचे तो कहीं ना कहीं रिंग जैसा कुछ नर्व रिंग बनने स्टार्ट हुआ। तो ऐसे धीरे धीरे इवोल्यूशन में हायर फॉर्म्स में वो चीजें डेवलप हुई हैं। ज्यादातर के पास लोकोमोशन की प्रॉपर्टी होती है। मोस्ट ऑफ देम कहना क्यों यहां पे था, क्योंकि अगर मैं बात करूं तुमसे पोरीफेरा चल नहीं पाते हैं। पोरीफेरा सेसाइल नेचर के होते हैं, एक जगह पे ही होते हैं, सेडेंट्री नेचर के होते हैं, एक जगह पे ही सबस्ट्रेटम मींस जमीन से अटैच होते हैं वो। सिलेंट्रेट्स जल्दी चल नहीं पाते, सेसाइल नेचर के होते हैं, है ना। तो सिंपल सी बातें हैं, इसलिए एनसीईआरटी ने यहाँ पे मोस्ट वर्ड का यूज किया है। Most of them are capable of locomotion, ज्यादातर तो चल ही पाएंगे। अब यहां पे दो तीन लाइनें लिख रखी हैं कि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो कैसे होगा। मेल और फीमेल कॉपुलेशन करेंगे, में सेक्सुअल एक्टिविटी करेंगे आपस में, और उसके बाद एम्ब्रियोलॉजिकल डेवलपमेंट होता है। सिंपल सी बात करूं तो गैमेट्स का फ्यूजन हुआ, फ्यूजन के बाद जाइगोट बना और जाइगोट के बाद एम्ब्रियो का डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद कुछ सैलेंट फीचर्स जो पढ़ेंगे हम चैप्टर नंबर फोर तो डिटेल में पढ़ेंगे ही। तो इसके लिए था हमारा चैप्टर नंबर थ्री के लिए, ये चैप्टर नंबर थ्री में डिटेल में पढ़ेंगे और ये वाला जो है चैप्टर नंबर फोर में डिटेल में पढ़ेंगे। हो गई बात। अब यहां से बात स्टार्ट है। आज का जो टॉपिक है वायरसेस, वायरॉइड्स, प्रायॉन्स और लाइकेन्स, ये चार टॉपिक हमें पढ़नी है। प्रायॉन्स कई बच्चों के एनसीईआरटी में नहीं होगा, तो ये प्रायॉन्स न्यू एनसीईआरटी में एडेड है, जिसके एनसीईआरटी में नहीं है वो इसे ऐड कर ले। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन विटेकर ने 1969 में दिया। पांच क्लासिफिकेशन में किंगडम आए, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, लेकिन उनमें कभी भी इन चारों को जगह नहीं मिली, वायरस, वायरॉइड, प्रायॉन्स और लाइकेन्स को। जब ये जगह नहीं मिली, क्या मैं इन्हें ऑर्फन कह सकता हूं, अनाथ कह सकता हूं? इन्हें घर में कोई जगह नहीं मिली, कोई पनाह इन्हें नहीं मिली।
There is no mention of lichens and some acellular organism. क्यों नहीं मेंशन किया गया वायरस को, वायरॉइड को, प्रायॉन्स को क्यों नहीं मेंशन किया गया? क्योंकि आगे बात करेंगे, इसमें कोई जनरली सेल्स नहीं होते। सेल्स की बात हम कर ही नहीं सकते कभी भी वायरस पे। वायरस के बारे में कहा जाता है virus is a acellular structure. Virus कोई का कोई अपना सेल नहीं होता जिसमें साइटोप्लाज्म हो, सेल मेम्ब्रेन बहुत बढ़िया से हो, ये सब चीजें उसमें होती नहीं है। हम लोग कभी ना कभी तो कॉमन कोल्ड हुआ ही है, राइनो वायरस, फ्लू, इन्फ्लुएंजा वगैरह हुआ ही है। वायरस का असर जो होता है हम उसके साथ लगभग जुड़े हैं। वायरस को क्लासिफिकेशन में जगह नहीं मिली क्योंकि ये ट्रूली लिविंग कैटेगरी में नहीं आता। स्टार लगाओ, वायरस को ट्रूली लिविंग नहीं बोलते। एक बात मैं तुम्हें बताऊं, अगर कोई भी लिविंग होना चाहे तो उसके सेल के पास तीन रिक्वायरमेंट है। सेल के पास सेल मेम्ब्रेन होना चाहिए, ठीक है, साइटोप्लाज्म होना चाहिए और जेनेटिक मटेरियल में डीएनए आरएनए होना चाहिए। अगर तीनों में से तीनों चीजें मौजूद हैं उसको ट्रू लिविंग कह सकते हैं। अब बैक्टीरिया में देख लो, साइटोप्लाज्म है कहां? अगर साइटोप्लाज्म नहीं है तो रिएक्शंस कैसे चलेंगी? रिएक्शंस चलती तभी तो बोलते ना लिविंग है, क्योंकि metabolism is the defining property of the living characteristics. Clear है बात? नेक्स्ट, अगर हम लिविंग को समझें, if we understand living as those organisms that of a cell structure, वही एनसीईआरटी ने तीन बातें की हैं, यही बात एनसीईआरटी ने सेल वाले चैप्टर में ही दोहराई है। ये बात एनसीईआरटी लिखती है कि एक कंप्लीट सेल होना चाहिए, तो कंप्लीट सेल में तीन चीजें होनी चाहिए, सेल मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म और जेनेटिक मटेरियल। तीन चीज में से अगर एक भी मिसिंग है वो सेल कंप्लीट नहीं हो सकता। बैक्टीरिया में देखो तीनों चीजें मौजूद हैं, सेल मेम्ब्रेन भी है, साइटोप्लाज्म भी है और अपना जेनेटिक मटेरियल तो है ही उसके पास। खेल खत्म है, वो एक लिविंग सेल कंसीडर किया जाएगा, वो एक कंप्लीट सेल कंसीडर किया जाएगा। वायरसेस को नॉन सेलुलर बोलते हैं ऑर्गेनिज्म, क्योंकि इनके पास एक इनर्ट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है। अगर सेल के बाहर चलें, अगर मान के चलो हमारे बॉडी में आ गए तो हमारे सेल पे कब्जा कर लेंगे, लेकिन अगर हमारे बॉडी से बाहर हैं तो ये इनएक्टिव स्ट्रक्चर इनका एक होता है, उसी को बोला गया है इनर्ट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर। एक क्रिस्टल जैसा स्ट्रक्चर दिखता है, देखो जैसा एक क्रिस्टल जैसा तुम्हें स्ट्रक्चर दिख रहा है। ये ये डायग्राम जो है ये टीएमवी का है, टोबैको मोजाइक वायरस कहते हैं इसे। टोबैको प्लांट पर डिजीज काउज करता है ये, और ये बैक्टीरियोफेज है, ये तो बैक्टीरिया को ही नुकसान पहुंचाता है, ऐसा वायरस है ये। दोनों का जेनेटिक मटेरियल तुमसे एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। लिखोगे इसके बारे में एसएसआरएनए और इसका लिखोगे डीएसडीएनए, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए और उसका है डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। ये दोनों खूब पूछे जा चुके हैं एग्जाम में। लेबलिंग कभी भी आए दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये जो लग रहा है ना, बचपन में खाते थे ना अनारदाने, बस वही है, छोटे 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 कई सारे लग रहे हैं ना जो स्ट्रैंड बने हैं। ये क्वाइल्ड आरएनए का स्ट्रैंड है यहाँ पे इस तरह से, और बाकी ये कैप्सिड है, प्रोटीन की कोटिंग है छोटी छोटी जो इस तरह से है, है ना। आ जाओ इसमें हेड, ये तुम अपने घर के छोटे बच्चों को भी बोलोगे ना लेबलिंग करने, वो भी कर देगा। देखो हेड है, फिर कॉलर है, फिर कॉलर के बाद नीचे में टेल है, तो टेल फाइबर्स हो गया, और बाकी यहाँ पे एक सीध है, यहाँ पे इस तरह से, यहाँ पे क्या है, सीध है यहाँ पे, सिंपल सी बात है।
आगे बात करते हैं, अगर once infected a cell they take over the machinery of the host cell. मानकर चलते हैं एचआईवी वायरस की मुझमें एंट्री होती है, एचआईवी वायरस की अगर मुझमें एंट्री हुई, मेरे मैक्रोफेज में वो जाएगा, मैक्रोफेज को वो फैक्ट्री बना देगा, वहाँ खूब एचआईवी का प्रोडक्शन करेगा, खूब रेट्रोवायरस का वहाँ पे प्रोडक्शन वो करना स्टार्ट कर देगा। तो हमारे सेल पर उसने क्या किया, कब्जा कर लिया ना। वही एनसीईआरटी ने लिखा है, they take over the machinery of the host cell to replicate themselves. खूब अपना प्रोडक्शन करते हैं और होस्ट को धीरे धीरे वो क्या कर देते हैं, किल कर देते हैं। अब वही पूछा गया, वायरस को तुम लिविंग बोलोगे या नॉन लिविंग? वायरस बाहर में है नॉन लिविंग, हमारे बॉडी के अंदर है तो लिविंग। क्या कह सकते हैं, virus is a connecting link between living and non living. Simple सी बात, कनेक्टिंग लिंक है। नाम वायरस की बात अगर करें तो वायरस का नाम किसने दिया? अब यहीं पे एनसीईआरटी में सबसे बड़ी कंफ्यूजन होती है कि पुराने एनसीईआरटी में तो कुछ और है, यहां कुछ और है। कंफ्यूजन नहीं है, एनसीईआरटी में वर्ड मिसिंग है। देखो, नाम वायरस, नाम वायरस का मतलब क्या होता है, वीनम या पॉइजनस फ्लूइड, मतलब सिंपल सा कहें तो जहर है। Was given by Louis Pasteur, by given by Louis Pasteur. अब यहां से जो स्टेटमेंट है ना वो अलग स्टार्ट होती है। यहां पे एनसीईआरटी पाश्चर वर्ड टाइप करना भूल गई, जो टाइपिंग चल रहा था उसमें पाश्चर वर्ड मिस हो गया। वाज गिवन बाय पाश्चर। नाम है डीजे इवानोवस्की, पूरा नाम दिमित्री जे इवानोवस्की। कहानी 1892 की है। यहां तक क्लियर है ना पाश्चर वाला वो चीज। कहानी डीजे इवानोवस्की की है 1892 की। कुछ खास माइक्रोब्स को वो रिकॉग्नाइज करते हैं जो कि टोबैको में मोजाइक डिजीज, मोजाइक का मतलब होता है धब्बे धब्बे हो जाते हैं इनके पत्तों में, जो टोबैको के पत्ते होते हैं। अब जो डिजीज काउज कर रहे थे टोबैको में, मोजाइक डिजीज जो काउज कर रहे थे, तो वो जब इनके घर में एक बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर था तो उन्होंने देखा कि बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से भी ये चीज पास हो जा रहा है। यहां से ये बात पक्की हो गई कि जो बैक्टीरिया से छोटे होते हैं वायरसेस, तभी तो वो बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर जो होती है उससे भी पास हो जा रहे हैं। तो ये बात किसने बताई थी सबसे पहले? डीजे वाले बाबू ने बताई थी सबसे पहले ये बात, डीजे इवानोवस्की ने। These were found to be smaller than bacteria because they pass through bacteria proof filter से ये पास हो जाते हैं। बस कोई पूछे डीजे इवानोवस्की के बारे में तो डायरेक्ट इन्होंने ही बताया कि वायरस बड़े छोटे होते हैं बैक्टीरिया से, ताकि बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से भी पास हो सके। और इन्होंने ही रिकॉग्नाइज किया कि जो टोबैको डिजीज होती है, टोबैको मोजाइक डिजीज, उसमें ये चीज जो वायरस है वो काउज करता है टोबैको मोजाइक वायरस। खेल खत्म। आगे फिर बीएमडब्ल्यू वाले हैं, ये जो बीएमडब्ल्यू वाले हैं एमडब्ल्यू बेजरनेक, इन्होंने 1898 में ठीक उसके 6 सालों के बाद इन्होंने जो टोबैको में वो डिजीज हुई थी वहां से इन्होंने फ्लूइड लिया, वहां से जो सिरिंज होती है, इंजेक्शन होती है, उन्होंने उससे क्या निकाला, फ्लूइड निकाला। जब फ्लूइड को इन्होंने देखा तो देखा कि हाँ भाई इन्फेक्शियस है ये, इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड ये चीज होती है। क्योंकि जब उन्होंने हेल्दी प्लांट में उसको डालकर देखा ना, तो देखा कि हाँ भाई ये तो इन्फेक्शियस है, पूरी तरह से इसको भी बीमारी फैला रहा है। नाम रखा गया इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड। क्या बोलते हैं? Infectious living fluid. उसी को इन्होंने जब मीटिंग में बोला तो उन्होंने मीटिंग में बोला कॉन्टेजियम वाइवम फ्लूइडम। ठीक है, लोगों ने बोला समझाओ, तो इन्होंने बोला इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड। जैसे वो नहीं है क्या ओमनी सेलुला सेलुला है ना, रुडोल्फ वर्चो वाली, तो बस वैसे ही इन्होंने बोला था कॉन्टेजियम वाइवम फ्लूइडम। इसके बाद आए डब्ल्यू एम स्टैनली। कहानी कहां से स्टार्ट हुई? डीजे वाले बाबू से, फिर बीएमडब्ल्यू वाले मींस एमडब्ल्यू बेजनिक, फिर डब्ल्यू एम स्टैनली के घर वो लोग गए। 1935 की कहानी है। 1935 में इन्होंने बताया कि वायरस को हम क्रिस्टलाइज कर सकते हैं, वायरस को क्रिस्टल्स में कर सकते हैं, हम पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं जो कि प्रोटीन के बने हुए होते हैं। यहां पे इनर्ट होते हैं, अभी जस्ट पहले ही देखा था, अगर होस्ट सेल के बाहर हैं तो वो इनर्ट है। इनर्ट कहने का मतलब इनएक्टिव होते हैं। ये लाइन बड़ी ही गजब की है, ऑब्लिगेट पैरासाइट मींस 100% पैरासाइट है, कोई फैकल्टेटिव नेचर यहां नहीं, 100% पैरासाइट है। ये चीज इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। तीन साइंटिस्ट का नाम आया, तीन साइंटिस्ट का नाम मैं जल्दी जल्दी से बताऊं। एक तो आए कौन? डीजे इवानोवस्की, उसके बाद कौन आए? एम डब्ल्यू एस स्टैनली, उसके बाद इसका जस्ट अपोजिट कर दो डब्ल्यू एम, डेट बताओ 92, मींस पूरा 1892, 1898, 1935। बस ये चीजें तुम्हें ध्यान रखनी है, ठीक है। ठीक है, ये तो पता चला कि प्रोटीन होता है इनके पास, बात समझ में आती है, क्रिस्टल प्रोटीन्स होते हैं इनके पास। पता किया गया इनके पास जेनेटिक मटेरियल भी होता है, चाहे तो आरएनए चाहे तो डीएनए। हमारे में आरएनए भी है, हमारे में डीएनए भी है, लेकिन अगर वायरस की बात की जाए तो इनमें तो चाहे आरएनए चाहे डीएनए। तुम बोलोगे हमारे में आरएनए कैसे? एनसीईआरटी की वो लाइन याद करो। राइबोसोम की बात करते हैं, राइबोसोम में आरएनए और प्रोटीन होता है, तो हमें क्यों ना हो आरएनए? आरएनए चाहे तो डीएनए, ऐसा कोई भी वायरस नहीं है, no virus contains both RNA and DNA. एक वायरस की बात करें तो अब एनसीईआरटी लिखती है न्यूक्लियोप्रोटीन। क्यों लिखती है न्यूक्लियोप्रोटीन? क्योंकि इसमें जेनेटिक मटेरियल भी है और प्लस इसमें प्रोटीन भी है। जेनेटिक मटेरियल के लिए वर्ड यूज किया गया न्यूक्लियो का और बाकी यहां पे प्रोटीन। जेनेटिक मटेरियल इन्फेक्शियस है, अगर इसके जेनेटिक मटेरियल को हम अपने में इंसर्ट कर लें तो हम इन्फेक्शियस हो जाएंगे। इन जनरल वायरसेस जो प्लांट को इन्फेक्ट करता है, अब ये वाली चीज इंपॉर्टेंट, यही बच्चे भूलते हैं। जनरली जो वायरस प्लांट को करते हैं इन्फेक्ट, वो जनरली सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होते हैं। ये कैसे याद रखोगे? अभी मैंने टोबैको मोजाइक वायरस का बताया था, वो टोबैको प्लांट में कॉज कर रहा था डिजीज, तो एसएसआरएनए ही तो था ना वो, तो सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है जो प्लांट्स को इन्फेक्ट करते हैं।
और जो एनिमल को इन्फेक्ट करते हैं वो सिंगल भी हो सकते हैं, डबल भी हो सकते हैं आरएनए वाले, या डबल स्ट्रैंडेड डीएनए भी हो सकते हैं। बस प्लांट में ही खास है कि वो एसएसआरएनए वाले ही होंगे, याद रखना। कुछ एक्सेप्शंस हैं, याद नहीं करना है हमें वो एक्सेप्शन अभी। नेक्स्ट, बैक्टीरियल वायरस मींस वैसे वायरस जो बैक्टीरिया को ही नुकसान पहुंचाने वाले हैं, उनका नाम होता है bacteriophage. Virus that infect the bacteria. ये मैंने अभी चीज जस्ट पहले ही डायग्राम में बता दी, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। आगे प्रोटीन कोट जो होती है हम उसे कैप्सिड कहते हैं। कुछ देर पहले ही हमने ये डायग्राम में देखा कि प्रोटीन कोट को हमने क्या बोला था, कैप्सिड, जो प्रोटीन का कोटिंग ऊपर से कर रही है। तो प्रोटीन कोट को क्या बोलते हैं, कैप्सिड बोलते हैं। कैप्सिड छोटे छोटे यूनिट्स का बना है, कैप्सोमेयर्स। मेयर्स कहीं भी वर्ड आ जाए, नाम इसका मतलब यूनिट ही होता है। ये क्या करेगा, न्यूक्लिक एसिड को प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। सोचो कुछ ऐसा, अंदर में न्यूक्लिक एसिड है, बाहर से कैप्सिड है, प्रोटीन की कोटिंग है, पूरी तरह से प्रोटीन की कोटिंग है जो कि न्यूक्लिक एसिड को प्रोटेक्ट करने का काम कर रहा है, ठीक है। और उसमें भी अगर बात मैं करूं जो छोटे छोटे यूनिट्स हैं तो वो तुम्हारे हो जाएंगे वहां पे कैप्सोमेयर्स। ये जो कैप्सोमेयर्स हैं इनका शेप अलग अलग हो सकता है, ये हेलिकल फॉर्म में हो सकते हैं, पॉलीहेड्रल फॉर्म में हो सकते हैं, ज्योमेट्रिक फॉर्म में हो सकता है, अलग अलग शेप इनका हो सकता है। ये तो जानते ही हो वायरस कौन कौन सी बीमारियां फैलाता है। मम्स, पैरोटिड ग्लैंड का इंफेक्शन जब यहां पे सूजन आ जाती है, स्मॉल पॉक्स सब लोग जानते हो, इरेडिकेट हो चुका है पूरी दुनिया से लगभग ये। हर्पीज, जेनाइटल हर्पीज होती है, इन्फ्लुएंजा, सब ये वायरल डिजीज हैं। एड्स भी वायरल डिजीज है जो ह्यूमन में होता है। प्लांट्स में क्या-क्या सिम्टम्स आते हैं वायरल डिजीज होने पे, मोजाइक फॉर्मेशन है ना, पत्ते पे धब्बे धब्बे पड़ जाएंगे, लीफ रोल कर जाएगा, कर्ल कर जाएगा, येलोइंग, पत्ते पीले पड़ जाएंगे, वेन क्लियरिंग, वेन्स जल्दी दिखाई नहीं देंगे तुमको, ड्वार्फिंग, लगेगा पौधा जो है ना बढ़ ही नहीं रहा है, बिल्कुल नाटा हो गया है, बिल्कुल बौना हो गया है, स्टंटेड ग्रोथ, ग्रोथ उनका हो नहीं पाएगा। ये कहानी पूरी की पूरी वायरस के बारे में थी। अब हम लोग किसमें चलेंगे, वायरॉइड्स के बारे में। क्लियर है? आ जाओ। वायरॉइड्स कहानी कब की है? 1971। साइंटिस्ट का नाम क्या है? डीनर। इन्होंने एक नया इन्फेक्शियस एजेंट को डिस्कवर किया जो कि वायरस से भी छोटा था, जो कि वायरस से भी छोटा था और प्लांट में डिजीज कॉज करता था। किसमें? पोटैटो में। पोटैटो अगर मान के चलो ऐसा है तो पोटैटो हो जाता था ऐसा, है ना, ऐसा हो जाता था पोटैटो, तो इसको बोलते हैं स्पिंडल शेप का हो गया, तो नाम क्या है? PSTD, potato spindle tuber disease. It was found to be a free RNA इसमें, ठीक है। It lack the protein coat that is found in the viruses. ये चीज इंपॉर्टेंट है, इसमें प्रोटीन कोट नहीं होता तो और हल्का होगा ये, तो इसलिए एनसीईआरटी लिखती है लो मॉलिक्यूलर वेट, इसलिए नाम क्या पड़ा? वायरॉइड, क्योंकि इसमें चीज है ही नहीं प्रोटीन की कोटिंग, तो नाम क्या पड़ा? वायरॉइड, मींस वाइड, खाली, है ना। तो ये चीज याद रखना, लो से क्वेश्चन खूब पूछा गया है। आगे बढ़े, एक नया टॉपिक जुड़ा यहां पे प्रायॉन्स के बारे में। प्रायॉन्स के बारे में कहें तो ये भी एक इन्फेक्शियस एजेंट ही होता है। देखना जरा यहां पे, मॉडर्न मेडिसिन की बात करें तो ये भी एक इन्फेक्शियस एजेंट है जो कहां डिजीज कॉज करेगा, ब्रेन में, जो कि न्यूरोलॉजिकल डिजीज कॉज करता है। तो ओवरऑल अगर बात करें तो इसके अंदर जो प्रोटीन होता है उसका फीचर हमें याद रखना है, कैसा होता है प्रोटीन, एबनॉर्मली फोल्डेड, एक अलग तरह का फोल्डिंग तुमको मिलेगा इनके प्रोटीन में। ये जो एजेंट है, वायरस का साइज और इनका साइज दोनों सिमिलर होता है, प्रायॉन्स का साइज और वायरस का साइज सिमिलर होता है। इनको क्या बोला जाता है, प्रायॉन्स। जो ज्यादातर जो बीमारियां जो इनसे फेमस हुई हैं वो है बीएसई, जिसको बोलते हैं bovine spongiform encephalopathy. Encephalo term generally brain के लिए ही यूज किया जाता है और पैथी जनरली डिजीज के लिए यूज किया जाता है। शॉर्ट में क्या बोलेंगे, बीएसई। इसको मैड काउ डिजीज भी बोलते हैं। अगर इसी को कोई इंसान अगर खा ले तो बीमारी उसमें होता है, है ना, कैटल में ये चीज होती है। और बाकी ये किसके एनालॉगस है, किसके जैसा मिलता जुलता है, ये सीआर जैकब डिजीज जो ह्यूमंस में होती है इसी के जैसा मिलता जुलता है। एनालॉगस का मतलब स्ट्रक्चर लगभग डिफरेंट रहेगा, लेकिन दोनों में पागलपन जैसी ही बीमारियां आएंगी। इसके अलावा भी कई सारी बीमारियां हैं जो प्रायॉन्स के चलते होती हैं। कुरू है, लाफिंग डेथ कहते हैं जिसे। नेक्स्ट लाइकेंस, आज का आखिरी टॉपिक लाइकेंस। लाइकेंस के बारे में कहें तो लाइकेंस सिम्बायोटिक एसोसिएशन रखता है, दो के साथ रिश्ते होते हैं, मीन्स एल्गी और फंजाई दोनों साथ में म्यूचुअली रह रहे हैं, परस्पर संबंध है आपस में, तो दोनों को एक दूसरे से बेनिफिट मिल रहा है एल्गी और फंजाई को। जो एल्गल कंपोनेंट है, याद करो ना एल्गी के स्टडी को फाइकोलॉजी कहा करते थे। एल्गल कंपोनेंट को फाइकोबायोंट कहते हैं और फंगस कंपोनेंट को माइकोबायोंट कहते हैं। एल्गी के बारे में कहें तो ऑटोट्रॉफिक होता है, अपना खाना खुद बनाता है, और फंजाई की बात करें तो ये हेटेरोट्रॉफिक होता है, अपना खाना खुद नहीं बनाता। एल्गी तो बना सकता है, तो ये खाना बनाता है फंजाई के लिए, और फंजाई उसको शेल्टर देता है रहने के लिए, और मिनरल वाटर वगैरह अपने पार्टनर को देता है, वो मीन्स एल्गी को देता है। सिंपल सा एल्गी के पास तो है भाई कि फोटोसिंथेसिस कर कर खाना बना लेंगे, लेकिन एल्गी लाए तो लाए कहां से अपना मिनरल्स वगैरह, क्योंकि एब्जॉर्प्शन की उतनी अच्छी प्रॉपर्टी होती नहीं है। तो मदद कौन करता है, फंजाई मदद करता है। ये दोनों आपस में कुछ इस तरह से होते हैं कि तुम नेचर में कभी एल्गी और फंजाई को अलग-अलग नहीं देख पाओगे। जब लाइकेन को तुम देखोगे आपस में बिल्कुल एक ऐसा रिलेशनशिप इनमें होता है, देखोगे नहीं कि वहां पे दो ऑर्गेनिज्म अलग-अलग हैं। Lichens are very good pollution indicators. ये कभी भी पॉल्यूटेड एरियाज में ग्रो नहीं करते। मानकर चलो जिस इलाके में, जिस जगह पे सल्फर डाइऑक्साइड का अमाउंट ज्यादा है, वहां कभी ये ग्रो नहीं करते। ये चीज याद रखना, सिंपल सी बात है, आती है चीजें एग्जाम में। इसी के साथ जो हमारा टॉपिक है वो खत्म होता है, चैप्टर हमारा खत्म हुआ। इसका जो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का जो लास्ट वाला पोर्शन जो आज हमने किया है, इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करने वाले हैं 75 क्वेश्चंस आज शाम 4 बजे Unacademy के स्पेशल class में मिलते हैं फिर वहां। ओके बच्चों, पढ़ो तो एक दीवाने की तरह, क्योंकि तुम्हें दुनिया का सबसे बेहतरीन डॉक्टर बनना है।